नमस्कार बच्चों, मैं विकास, स्वागत है आपका Study Meri Zid में। जैसा कि आपका उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान में टॉपिक वाइज वन लाइनर प्रश्नों की सीरीज चल रही है, उसी क्रम में आपकी आज आपकी क्लास जो है क्लास नंबर 9 है और टॉपिक है आपका प्रमुख जनजाति का सांस्कृतिक परिचय। तो इस टॉपिक के बारे में आज हम इस वीडियो में जानेंगे, तो चलिए शुरुआत करते हैं। चलिए, तो टॉपिक है आपका प्रमुख जनजातियों का सामाजिक सांस्कृतिक परिचय। पहला प्रश्न है आपका, अपने को किरात वंशीय कहने वाले थारू 5 जिलों में निवास करते हैं। कौन-कौन से जिलों में निवास करते हैं? तो महाराजगंज, बलरामपुर, लखीमपुर खीरी, श्रावस्ती और बहराइच। यानी किरात वंशीय कहने वाले 5 थारू जिलों में जो जनजात करते हैं, निवास करते हैं, वो हैं कौन-कौन से जिले हैं? महाराजगंज है, बलरामपुर है, लखीमपुर खीरी है, श्रावस्ती है और बहराइच है। अगला प्रश्न है कि थारू समाज के लोग किस धर्म को मानते हैं? तो थारू समाज के जो लोग हैं वो आपको हिंदू धर्म को मानते हैं। कौन सा धर्म मानते हैं? हिंदू धर्म मानते हैं। अगला प्रश्न है कि थारू लोगों की अर्थव्यवस्था क्या है? तो थारू लोगों की जो अर्थव्यवस्था है वो कृषि प्रधान है। कैसी अर्थव्यवस्था है? तो अर्थव्यवस्था जो है वो कृषि प्रधान है। अगला प्रश्न है कि थारू लोगों का मुख्य खाद्यान्न क्या है? थारू लोग सबसे ज्यादा या मुख्य जो मेन खाना है वो क्या है? तो थारू लोगों का मुख्य खाद्यान्न है चावल। क्या है? चावल। अगला प्रश्न है कि बजहर है थारू लोगों का एक, तो बजहर थारू लोगों क्या है? तो बजहर जो है वो थारू लोगों का पारंपरिक त्योहार है। कैसा त्योहार है? पारंपरिक त्योहार है। अगला प्रश्न है कि पहले थारू समाज में पाया जाता था, तो पहले थारू समाज में क्या पाया जाता था? मातृ सत्तात्मक परिवार, जिसमें माताएं जो होती थी वो घर की मुखिया हुआ करती थी पहले थारू जनजाति में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि थारू लोगों में विवाह बिचौलियों के माध्यम से तय होता है और विवाह रस्म का संपादन कराया जाता है। किसके द्वारा कराया जाता है? तो ये कराया जाता है पुरोहित द्वारा। ठीक है, अगला प्रश्न है थारू लोगों में दहेज प्रथा का प्रचलन है या नहीं है? तो थारू लोगों में जो दहेज प्रथा का जो प्रचलन है वो नहीं है। क्या नहीं है? वहां के लोग जो हैं वो दहेज ना लेते हैं और ना ही दहेज देते हैं। अगला प्रश्न है कि बड़वायक, बंठा, रावत, व्रंतिया, महतो व डहैत आदि थारू लोगों के हैं। तो ये क्या है? तो ये थारू लोगों के गोत्र हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है कि बुक्सा या भोक्सा जनजाति के लोग निवास करते हैं। बुक्सा या भोक्सा बात एक ही है, ये जो जनजाति के लोग हैं ये किस जिले में निवास करते हैं? तो ये बिजनौर जिले में निवास करते हैं। अगला प्रश्न है कि बुक्सा लोगों का संबंध माना जाता है किस वंश से? तो बुक्सा लोगों का जो संबंध है पतवार राजपूत वंश से माना जाता है। प्रश्न है कि हिंदी भाषी बुक्सा हिंदू धर्म मानते हैं, इनकी सबसे पूज्य देवी कौन सी है? तो ये किसकी पूजा करते हैं बुक्सा हिंदू धर्म के लोग? तो ये करते हैं चामुंडा देवी की। किसकी करते हैं? चामुंडा देवी की। प्रश्न अगला है कि बुक्सा में हिंदुओं के समान मिलता है, तो बुक्सा में हिंदुओं को समान क्या मिलता है? वर्ण विभाजन जो है वो समान मिलता है। अगला प्रश्न है कि सूरजवंशी, पटबंदी, दौलतबंदी, खेरी, राउत, मांगती, मोझियाली, गोजू, अरमिया आदि उपजातियां हैं। तो ये जितनी भी उपजातियां किसकी हैं? तो ये खरवार जनजाति की हैं। ठीक है, लास्ट प्रश्न है इस वीडियो का कि खरवार हिंदू धर्म मानते हैं, इनका प्रमुख नृत्य क्या है? तो खरवार जो जनजाति है इसका प्रमुख नृत्य जो है वो कर्मा है। कौन सा है? कर्मा नृत्य है। तो ये थे आपके जनजातीय टॉपिक, यानी जो जनजातीय जो टॉपिक है सामाजिक सांस्कृतिक परिचय से, उसके वन लाइनर प्रश्न जो मैंने आपको इस वीडियो से करा दिए हैं। मिलते हैं आपको अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।